मेरे करीबी जो एक मंथ में चार लाख रुपए इस स्किल से कमाए हुए थे। आपको जहां तक पता है समय बदल गया, अब डिजिटल के दुनिया में हर एक कोई डिजिटली ग्रो कर रहा है। आप यदि मैट्रिक, इंटर या फिर ग्रेजुएशन कोई भी कोर्स कर लिए हैं बेसिकली, तो आपको ज़रूरत है एक बेस्ट स्किल्ड बेस्ड कोर्स का, जिसको आप यदि किसी कंपनी के लिए भी जॉब करते हैं तो भी सैलरी तो मिलेगा ही मिलेगा, आप खुद ही अपने से लाखों रुपए कमा सकते हैं। जी हाँ, मैं आज के इस वीडियो में बात कर रहा हूँ वेबसाइट डिजाइनिंग। प्रोफेशनल तरीका से आप कैसे सीख सकते हैं, ऐसे साइट के पे ले चलूँगा जहां पे जाकर आप फ्री में एकदम से सीरियल से आप इस कोर्स को सीख सकते हैं बहुत ही आसानी से, वो भी hindi भाषा में। बहुत मुश्किल होता है hindi भाषा में एक प्रोफेशनल कोर्स अभी के समय में खोजना। यूट्यूब पे वीडियो कुछ मिल जाते हैं लेकिन वहाँ पे एक सीरियल आपको जेन्युइन तरीका से नहीं मिल पाते हैं, जिससे काफ़ी परेशानी होती है, काफ़ी ज़्यादा समय लग जाते हैं। लेकिन यहाँ पर वो टॉपिक आपको कम से कम समय में एकदम आसान भाषा में समझाने का प्रयास किया गया है, उस साइट पर हम ले चलेंगे आपको। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि आप वेबसाइट से कैसे कमा सकते हैं। आप यदि वेबसाइट डिजाइनिंग के स्किल आप जान जाते हैं तो आप किसी कंपनी के लिए घर बैठे भी उसकी वेबसाइट आराम से डिजाइन कर सकते हैं, पर डिजाइनिंग के हिसाब से भी आप पैसे ले सकते हैं। या फिर फ्रीलांसिंग का नाम आप सुने होंगे, बहुत सारे फ्रीलांसिंग चल रहा है, अपवर्क, फाइवर जैसे ऐसे प्लेटफॉर्म है जहां पे वेबसाइट डिजाइनर का बहुत ज़्यादा डिमांड है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि आप कोई जॉब आजकल आप या तो इंडिया में रह रहे हैं तो इंडिया में करेंगे, या फिर फॉरेन जा रहे हैं तो फॉरेन में करेंगे, लेकिन इस स्किल के बेस पे आप कहीं भी रह रहे हैं इंटरनेशनली लेवल पे आप जॉब करेंगे। तो आप सोच सकते हैं यदि आप फॉरेन में किसी का वेबसाइट डिजाइन करते हैं तो आपको डॉलर के हिसाब से रुपए मिलते हैं, जिससे आपकी सैलरी मंथ की बहुत ज़्यादा आप ग्रो करके कमा सकते हैं। मन चाहा सैलरी, आप जितना ज़्यादा इस स्किल पे मेहनत कर देते हैं उतना ही ज़्यादा आप कमा लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, आप फ्री में कैसे वेबसाइट डिजाइनर बन सकते हैं, उस कोर्स की तरफ हम मूव करते हैं। तो यहाँ पे आप हमारे स्क्रीन पे देखेंगे तो बहुत सारे कोर्स दिख रहे होंगे। बेसिक यहाँ पे लैंग्वेज कोर्स है जो कि आपको एक वेबसाइट, अच्छे वेबसाइट, मन चाहे वेबसाइट को डिजाइन करने के लिए अच्छी तरह से लैंग्वेज आना जरूरी है। जैसे आप जावा का नाम बहुत पहले से सुने होंगे, एडवांस लेवल सीख सकते हैं। यहाँ पे सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, इसको आप पीएचपी को सीख सकते हैं एडवांस लेवल में, जिससे आप एक अच्छा वेबसाइट बना सकते हैं। और तो और यहाँ पे आप सी प्लस प्लस जो सुने हुए आज तक, सी प्लस प्लस का लैंग्वेज भी यहाँ पे है, एक बेसिक लेवल से आप सीख सकते हैं। Click here to enrol now for free पे मैंने क्लिक कर दिया। यहाँ पे दो ऑप्शन है, ओनली आर एस चार सौ निन्यानवे में आपको जो है certificate प्रोवाइड करता है, बाकी सेम यही चीज़ पढ़ाएगा जो आपको सर्टिफिकेशन में मिले, केवल यह सर्टिफिकेशन एग्जामिनेशन कोर्स का ये फी है। तो आपको फिलहाल इसको सीखना है तो आप इनरोल फॉर फ्री पे क्लिक करके आप सेम इस कोर्स में इनरोल ले सकते हैं, सेम सारी वीडियो आप फ्री में एक्सेस करके पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे हमने क्लिक कर दिया है, तो यहाँ पे देख सकते हैं इस कोर्स का एक वीडियो छोटा सा है वो आपको सामने मिल जाएगा।
हेलो फ्रेंड्स, अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एडवांस पीएचपी। लेकिन उससे पहले देखते हैं कि एडवांस पीएचपी का यूज़ कहाँ पे होता है और उसके थ्रू आप किस तरह की वेबसाइट्स बना सकते हो। की जगह डेटा को
यहाँ पे कोर्स टॉपिक पे आप जाएंगे, यहाँ पे फर्स्ट सेक्शन इंट्रोडक्शन का है, दो वीडियो इंट्रोडक्शन का है जो यहाँ पे देख सकते हैं, introduction to advance PHP, how to use forms to ask question.
फॉर्म्स क्या करता है, वो बहुत सारे प्रॉब्लम्स और एंटिटीज को जिसको हम ऑब्जेक्ट और उसके बाद आप वेरिएबल और डेटा एंड फ़ंक्शन को क्रिएट कर सकते हो।
यहाँ पे प्रत्येक टॉपिक में आपको वीडियो मिल जाएंगे। जैसे इस टॉपिक पे क्लिक किया तो बहुत सारा वीडियो यहाँ पे देखने को मिल गया। फिर इस नीचे वाले टॉपिक पे वीडियो है।
अब ऊप्स क्या है ये समझते हैं।
ऐसे करके आपको मतलब इस कोर्स में ओवरऑल सब पे पीएचपी ईमेल पे वीडियो है।
उसके लिए एक एग्जांपल लेते हैं। समझ लो आपका हाथ एक क्लास है।
हर एक टॉपिक पे जितना हो सकता है टॉपिक वाइज डिवाइड करके उसकी छोटी छोटी वीडियो क्लिप बना के डिवाइड कर दिया गया, जहाँ पे आपको एक सीरियल से सीखने सीखने को मिल जाए।
सो आपकी बॉडी के दो ऑब्जेक्ट है, लेफ़्ट एंड राइट, जिसका मेन काम है आपके शोल्डर के थ्रू भेजे गए सिग्नल्स को कंट्रोल या मैनेज करना।
अब यहाँ पे इस website पे आने के लिए आपको गूगल में लर्न वर्न search करना है, L E R N V E R N, W W dot learn vern dot com, ये ओरिजिनल साइट है।
अब देखते हैं उसके एडवांटेजेस। First, reusability of code, यानी कि आप क्लियर होता है, यानी कि कोई भी उसके कोड को समझ सकता है और उसके फंडा को आप यूज करके कोई भी रियल लाइफ या ऑनगोइंग एप्लीकेशन बनाना चाहते हो तो आप इजीली बना सकते हो।
यहाँ पे आप क्लिक करते ही कि इसकी website एकदम सिंपल में आपको website देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे आप कोई भी कोर्स यहाँ पे सर्च कर सकते हैं।
जैसे रेलवे की साइट या फिर रिजर्वेशन की सिस्टम या फिर शॉपिंग की साइट, ऐसे करने को इम्प्रूव, यानी कि आप उसके कोड को या फिर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के सभी कोड को डिफरेंट प्लेटफॉर्म।
जो भी यहाँ पे उपलब्ध होगा वो कोर्स आपके सामने आ जाएगा, या फिर सारा कोर्स एक एक करके इस पे दिया गया है। जैसे wordpress के थ्रू आप website सीखना चाहते हैं तो wordpress एक बहुत ही आसान है, जहाँ से आप बहुत ही कम समय में website डिजाइन कर सकते हैं। तो सबसे खास इंपॉर्टेंट आपको सबसे पहले इस पर अकाउंट बनाना पड़ता है।
अब देखते हैं उसके डिसएडवांटेजेस। नहीं रहती, इसीलिए डेटा या वेरिएबल या मेथड को मिक्सिंग हुई है और उसके अंदर आपको चेंजेस करना है या कोड अप्लाई करना है।
फेसबुक से भी आप डायरेक्ट साइन इन कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्ट साइन अप पे क्लिक करके साइन अप पे क्लिक करके यूजर नेम, ईमेल एड्रेस, अपना पासवर्ड क्रिएट कर लेंगे। इस प्रकार से हम साइन इन कर लिए हैं, इस पर आपका नाम यहाँ पे दिख जाएगा, जैसे साइन इन आप हो जाएंगे।
क्या है उसके एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज।
उसके बाद आप अपने मन चाहे कोर्स को देख लेंगे।
अब आगे देखते हैं उसके फीचर्स।
आपका जो भी पसंदीदा कोर्स है website के लिए आप अलग अलग लैंग्वेज सीख सकते हैं। लैंग्वेज सीखने का ये फ़ायदा होता है कि आप अपने मन चाहा website बना लेते हैं, जैसे डिजाइन करना चाहें, जैसा टेम्पलेट, जैसा कोई भी एलिमेंट, ये लैंग्वेज का फ़ायदा। या फिर आजकल wordpress पे भी बहुत ही ऑप्शन खुला हुआ है, बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं अच्छे अच्छे website के, तो आप wordpress से बहुत ही कम समय में भी website बना सकते हैं। जैसे आप इस कोर्स को सीखना चाह रहे हैं तो आप क्लिक पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपसे यहाँ पे क्लिक here to continue का ऑप्शन आएगा और उसके बगल में ही एक छोटी सी वीडियो होगी जहाँ पे इंट्रोडक्शन दिया गया होगा कि इस वीडियो इस कोर्स में आपको क्या-क्या सीखने को मिलेगा, ये सारी चीज़ इसमें आपको मिल जाएगी। तो अभी तक आपने जो देखा, अपने लैपटॉप या फिर मोबाइल के क्रोम ब्राउजर के गूगल में जाके ही website के थ्रू आप उस वीडियो को सीख सकते थे, लेकिन आप मोबाइल एप्लीकेशन से भी इसको एक्सेस कर सकते हैं, जो कि बहुत ही आसान हो जाना है। सीखने के माध्यम में एप्लीकेशन काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है, क्योंकि आप कहीं पर भी रह के आसानी से, आपको फिर से साइट पर जाने की जरूरत नहीं होती, आप आसानी से अपने एप्लीकेशन को ओपन करके सीख सकते हैं। तो आपको अपने प्ले स्टोर में ही सर्च कर लेना है learn Vern, L E A R N V E R N, learn Vern को सर्च करते ही आपके प्ले स्टोर के फर्स्ट में ही मिल जाएगा। जैसे कि हम डाउनलोड कर चुके हैं, इसलिए यहाँ पे केवल ओपन का ऑप्शन आ रहा है, आपको इंस्टॉल का ऑप्शन इतना तो सबको आता होगा एप्लीकेशन कैसे इंस्टॉल किया जाता है, इसलिए हम यहाँ पे ओपन करते हैं। अब ओपन करते ही आपके सामने कैसा इंटरफेस आएगा वो आप देख सकते हैं। ओपन करते ही डायरेक्ट कोर्स का इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा। आपको पूरे कोर्स की लिस्ट दी हुई है, यहाँ पे आइकन तो नहीं लेकिन कोर्स का नेम है, आप अपने मन चाहे कोर्स को यहाँ पे खोज सकते हैं। तो आपको भी यहाँ पे अपना लॉगिन होना चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हम लॉगिन हो चुके हैं, पहले से हमारी लॉगिन थी। तो लॉगिन होने के लिए आपके साथ क्या हाल होगा, जैसे हम यहाँ पे लॉग आउट हो जाते हैं तो आप जैसे ही ओपन करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो उसके लिए आपको साइन अप पे क्लिक करके आप अपना अकाउंट बना लेंगे, या फिर आपका जो भी अकाउंट है उसको लॉगिन कर सकते हैं। फेसबुक के थ्रू भी आप साइन इन करके डायरेक्ट वहाँ पे जा सकते हैं। तो आप जो पहले से बनाया है उससे कर लेंगे। तो उम्मीदन आज की इस वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।